पिछले पाँच दिन का अगर आप देखोगे लास्ट फाइव डेज में गोल्ड ने काफ़ी गंदा ड्रॉप देखा है। ये इतना गोल्ड का प्राइस नीचे गया है कि इस 8.5 मंथ लो अचीव किया है, यानी कि साढ़े आठ महीने पहले जो गोल्ड का प्राइस था उतने पे आ गया है, इतना बढ़ने के बाद। अब ये इतना क्यों गिरा और क्या आगे गिरेगा, मतलब क्या हमें आगे थोड़े और सस्ता लेवल मिलेगा, मौका मिलेगा खरीदने का गोल्ड का, वो इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। प्लीज़ ध्यान से देखना। Hello everyone and welcome to my channel. मेरा नाम है वरुण कुमार और मैं हूं आप लोगों का Indian Bullionaire. तो फिफ्थ ऑफ July को मैंने एक वीडियो बनानी शुरू की थी रात को, जो सिक्स्थ ऑफ July तक डली थी। तब हमने ये डिस्कस किया था कि GOLD AND SILVER के प्राइस अचानक से थर्टी फाइव फोर्टी डॉलर्स क्यों गिर गए, और उसमें बहुत सारा डेटा हमने के बारे में बात करी थी जो हमें मिलने वाला है। एक है हमें यूएस का जो फेडरल रिजर्व है उनका FOMC का मिनट्स आना था, मिनट्स जो मीटिंग हुई थी उसका आउटकम क्या है, एक वो। फिर उसके बाद यूएस में एक जॉब डेटा आना था कि कितने लोगों को नौकरियां मिली एंड स्टफ लाइक that. तो आज इस वीडियो में जल्दी से मैं कोशिश करूंगा कि इस चीज़ को मैं कवर कर दूं, बट फर्स्ट एक बार हम देख लेते हैं कि GOLD AND SILVER के प्राइसिंग क्या थी, क्या है। सो, ये फ्राइडे का रेट है यूएस डॉलर्स में, पर आउंस होता है ये, यानी कि 31.10 ग्राम का रेट, इंडिया का रेट से अलग। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फाइव डेज जैसे मैं आप, आपको दिखा रहा हूँ, कहा हमने लास्ट टाइम जब वीडियो बनाई थी तो गोल्ड अराउंड 1760 डॉलर्स पे था और उसके बाद ड्रॉप करके अब सेवनटीन फोर्टीज़ आई थिंक थर्टीज़ भी हमने देख लिया। Silver की अगर हम बात करेंगे तो लास्ट वीडियो में अराउंड 19.17 पे था, पिछले बार से जो है silver थोड़ा बेटर परफॉर्म कर रहा है, लेकिन जो silver ने लो अचीव किया ओवरऑल वो लास्ट टू इयर्स का तक पहुंच गया, मतलब जो भी आ, आपका July 2020 में था, which is also not a very good sign. एक बार हम देख लेते हैं कि जब मैंने ये वीडियो बनाई थी कि GOLD AND SILVER के प्राइस नीचे गए थे तो तब इंडियन रुपीस में क्या गोल्ड था और अब कितना हो गया, काफ़ी सरप्राइजिंग डेटा होगा। तो ये आपके पास फिफ्थ July का मार्केट क्लोजिंग का रेट है, ट्रिपल नाइन फाइनेंस का गोल्ड था, प्राइस था around fifty two thousand three hundred and four ten grams, और silver का था around fifty eight thousand one hundred and fifty three पर किलोग्राम। इसमें जीएसटी मेकिंग इंक्लूडेड नहीं है, इसे मार्केट प्राइस है जिसमें इंपोर्ट ड्यूटी इंक्लूड की जाती है। तो गोल्ड का प्राइस, बाकी जो छोटे मोटे टैक्सेस होते हैं आने जाने का, ट्रांसपोर्टेशन छोटा मोटा, और उसके जो जो हम इंपोर्ट करवाते हैं उसके ऊपर आपकी इंपोर्ट ड्यूटी सब कुछ मिला के ये हो गया। बस मेकिंग जीएसटी और हॉल मार्किंग चार्जेस इसमें इंक्लूडेड नहीं है। तो इससे लेके जब मैंने वीडियो बनाई थी उस दिन से लेके अगर हम फ्राइडे की बात करेंगे एट July की, तो काफ़ी सरप्राइजिंग है क्योंकि गोल्ड का प्राइस अब आपका हो गया fifty thousand eight hundred and fifty three और silver का हो गया आपका fifty six thousand four twenty seven, यानी कि गोल्ड अराउंड फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन hundred rupees नीचे गया है।
और silver अराउंड सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़। तो ये आगे डिक्लाइन करेगा कि नहीं, आपको थोड़ी देर में सब पता चल जाएगा। एक बार आपको मैं एमसीएक्स यानी कि कमोडिटी मार्केट का प्राइसिंग भी बता देता हूँ। तो गोल्ड के जो फ्यूचर्स हैं, इवन दो एंड में थोड़े पॉजिटिव एंड हुए, बिकॉज इंडिया की अगर, सॉरी यूएस की अगर आप मार्केट देखोगे तो लास्ट हम अगर लास्ट डे का देखेंगे तो वो स्टिल इट वेंट अप। तो दोपहर शाम जो भी था प्राइसिंग से लेके उसके बाद से इट वेंट अप। तो जनरली जो होता है वो कमोडिटी मार्केट जो चीज़ को फॉलो करती है। जो हमारी ये दूसरी मार्केट है, लेट्स से सराफा बाजार, उसका रेटिंग समझ लो पाँच बजे छः बजे मार्केट बंद, रेट पुराने सेट होके वही मार्केट चलती रहती है। लेकिन जो एमसीएक्स होते हैं यूजुअली काफ़ी लेट नाइट तक चलती है। तो गोल्ड का जो फ्यूचर था फिफ्थ अगस्त की एक्सपायरी डेट का, वो point zero six percent positive था, fifty thousand six hundred forty nine पे एंड हुआ, अभी है एक्सपायरी। और Silver का अगर हम देखेंगे फिफ्थ सितंबर का नेगेटिव है एट fifty six thousand eight hundred and thirty eight. So सबसे पहली बात जो हम करेंगे वो FOMC की डेटा के बारे में बात करेंगे कि जो मिनट्स आए थे उसमें क्या हुआ। FOMC क्या है, जैसे इंडिया में आपका आरबीआई है, उनके गवर्नर होते हैं, वैसे यूएस में ही आपके फेडरल रिजर्व है जिनके वहाँ पे चेयरमैन होते हैं और वो मिनट्स करते हैं और हमें डेटा देते हैं, मतलब मीटिंग करते हैं और उसका हमें डेटा मिलता है। तो जो हमारी मीटिंग हुई थी जून 14 और 15 को हुई थी, उस दिन क्या हुआ था, उस दिन हमारा जो यूएस का इंटरेस्ट जो फेडरल रेट है, फेड फंड रेट है, वो 75 बेसिस पॉइंट से इंक्रीज करा गया था, जहां पर उनका रेंज हुई थी एट 1.5% टू 1.75%। और इससे एक्सपेक्टेड ये था कि ये शायद 75 बेसिस पॉइंट से इंक्रीज नहीं करेंगे, 50 बेसिस पॉइंट से इंक्रीज करेंगे। तो ये हाइक हो गया। अब इन हाइक के चक्कर में और ये एंटिसिपेशन में कि मिनट्स में क्या आएगा, इन सब के चक्कर में हमारे मेटल्स नीचे चल, चले गए, लोगों ने उससे बेचना शुरू कर दिया। अब जो स्टॉक मार्केट थी उसने भी एक डिक्लाइन देखा, काफ़ी नीचे गया था। लेकिन जब मिनट्स आ गई और जब जॉब का डेटा आया तो वहां पर प्राइस बढ़ गया, मतलब उनकी मार्केट्स ग्रो कर गई, लेकिन हमारे मेटल्स गिर गए। वो क्यों गिर गए सब डिस्कस करूंगा। तो जून 14 15 का यहाँ आप देखोगे मिनट्स आ चुके हैं। अब हम मिनट्स को जल्दी से कवर कर लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा है उसमें जो आपको जानना चाहिए। तो ये जो डेटा डेटा होता है, जो मिनट्स होते हैं वो कुछ ऐसे दिखते हैं। अगर आपको नहीं पढ़ना है तो मैं आपको बड़े सिंपल शब्दों में दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट बता दूंगा। तो यहाँ पर हम साफ-साफ देख सकते हैं कि मार्केट रिलीज होने से पहले रिपोर्ट के मार्केट की जो एक्सपेक्टेशंस थी वो यही कह रही थी कि 50 बेसिक पॉइंट से बेसिस पॉइंट से इंक्रीज होगा बोथ जून एंड जुलाई की मीटिंग्स में। तो यहाँ पर हमने देख लिया जून 14 15 जो था उसके रिलीज हुए थे मिनट सिक्स्थ ऑफ जुलाई को। अब एक मीटिंग होगी, अब जुलाई 26 27 इस महीने के एंड में एक और मीटिंग होनी है, तो उसमें फिर से हाइक होगा रेट। तो अभी मैं दिखाऊंगा कि 14 15 को जो मीटिंग हुई थी उसका इंपैक्ट कैसे हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने जून एंड जुलाई का 50 बेसिस पॉइंट्स ईच का एक्सपेक्ट किया था कि टोटल 100 बेसिस पॉइंट्स बढ़ेंगे, लेकिन 75 बढ़ाना पड़ गया।
ये क्यों हुआ? क्योंकि इन्फ्लेशन डेटा जो इनको मिला है वो ज़्यादा है जितना एक्सपेक्ट कर रहे थे। जो पॉलिसी सेंसिटिव रेट्स है वो ये कह रहे हैं कि 75 बेसिस पॉइंट्स 75 बेसिस पॉइंट से इंक्रीज करना जून एंड जुलाई मीटिंग दोनों में एक बेटर मूव हो सकता है। तो बेसिकली गोल्ड का प्राइस तो गिरेगा ही नीचे because market की जो सेंटिमेंट्स है वो जाती है कि ओके इंटरेस्ट रेट्स बढ़ रहे हैं तो let us move on to something जो हमें ज़्यादा कैश जनरेट करके दे, जो हमें ज़्यादा रिटर्न्स दे। अब दूसरा जो है वो आपको मैं इस नाइन्थ पेज पे दिखाता हूँ। यहाँ पर डेटा दे रखा है इन्फ्लेशन से रिलेटेड, ठीक है। तो यहाँ पे ये है कि मॉनेटरी पॉलिसी के हिसाब से या जो पार्टिसिपेंट्स थे आ, वो ये कह रहे हैं कि लेबर मार्केट जो है बहुत टाइट है, यानी कि जो लेबर डिमांड एंड सप्लाई है वो डिसरप्ट हो गया है जब से पेंडेमिक शुरू हुआ तब से थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो रखा है। और इन्फ्लेशन जो है, जो कमेटी कह रही थी कि हमें दो परसेंट पे चाहिए, उससे बहुत ज़्यादा है और नीचे आ नहीं रहा है, वो let's say eight plus percent पे है, तो सिक्स परसेंट नीचे करना जो है काफ़ी बड़ा गोल है इनका। और जो इनका नियर टर्म इन्फ्लेशन आउटलुक है, यानी कि जो पास में आ, कि कितनी महंगाई होगी वो भी डिटीरिएट हो गई है because वो नीचे चली गई है, ठीक है। जो मई मीटिंग में आया था कि शायद इन्फ्लेशन जो है वो आ, थोड़ी कम हो जाएगी, बट वो उल्टा हो गया, ठीक है। तो इस टाइम पे क्या हुआ था, जब जून की मीटिंग हुई थी तो मैक्सिमम लोग तो यही कह रहे थे कि हम सेवेंटी फाइव बेसिस पॉइंट्स का इंक्रीज चाहते हैं, लेकिन वहाँ पर एक पार्टिसिपेंट थे जिन्होंने कहा था कि फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स को इंक्रीज करते हैं, बट स्टिल मेजोरिटी विंस के हिसाब से सेवेंटी फाइव को करा गया। अब क्या है, जो पार्टिसिपेंट जिन्होंने जज किया था उन्होंने एक ये भी बोला है कि 50 या 75 बेसिस पॉइंट जो होगा एक अप्रोप्रिएट पॉइंट होगा जो कि नेक्स्ट मीटिंग में इंक्रीज कर सकते हैं, यानी कि जो हमारी जुलाई के एंड में हमारा मीटिंग आएगी उसमें फिर से बढ़ने के चांसेस आ गए। बढ़ने के चांसेस आ गए, इसका मतलब है कि गोल्ड आपका फिर से नीचे जाने के चांसेस हैं। सिर्फ यही नहीं होता है जिसके वजह से गोल्ड का प्राइस नीचे जाएगा, बट ये एक बहुत मेजर फैक्टर है जो आपको नोट करना चाहिए अगर आप इस महीने मार्केट में हो गोल्ड खरीदने के लिए, ठीक है। अब आ, मैं आपको दिखा देता हूँ कि लास्ट जो फेड मीटिंग हुई थी जून 14 एंड 15 को, वो मार्केट्स मार्केट्स ने उसे कैसे you know deal किया उसके साथ। So let us take a look, एक महीने का देख लेते हैं, जून 14 एंड 15 की बात हो रही है, आ, ये रहा। सो थर्टीन जून के बाद let's say fourteen जून को मीटिंग हुई थी, तो गोल्ड हमारा 1828 से it went down to 1800 level, lower levels, and then 15 में फिर राइज करना शुरू कर गया। तो yes, in the short term ये डिक्रीज जरूर, सॉरी ये मैं जून का, हाँ जून का से देख रहा हूँ, तो in the short term price नीचे जरूर जाता है, एक अफेक्ट होता है, बट फिर बाकी फंडामेंटल्स या बाकी फैक्टर्स की वजह से वो राइज कर जाता है। जैसे यूएस और यूके ऑयल जो है वो काफ़ी ऊपर तक चला गया था, तो इसके चक्कर में जब ऑयल महंगा हो जाता है तो आपका गोल्ड भी महंगा हो जाता है, because उसको ट्रांसपोर्ट करना भी महंगा हो जाता है। तो ये कुछ कुछ फैक्टर्स है जहाँ आप देख सकते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हम दूसरी फैक्टर की बात करने वाले हैं जो मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में कवर किया था, जिसका हमें आउटकम का वेट था, और वो है हमारा जॉब डेटा कि जॉब्स कैसी रही हैं, मतलब 2022 में क्या डिफरेंस आया है। उसके लिए आपको ये छोटी सी वीडियो देखनी है, ठीक है, जिसमें हमारे यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने आ, अपना इंफॉर्मेशन दिया है कि कैसा रहा है। So watch this closely.
Today, the Labor Department reported that we added 372,000 jobs last month. 372,000. Here's why it's important. Our private sector has now recovered all of the jobs lost during the pandemic and added jobs on top of that. We have more Americans working today in the private sector than any day under my predecessor, more today than any time in American history. Today. In the second quarter of this year, we created more jobs than any quarter under any of my predecessors in nearly 40 years before the pandemic. Think about that. At a time when our critics said the economy was too weak or having already added more jobs in my, we had already added more jobs my first year as president of any president in history, we still added more jobs in the past three months than any administration in nearly 40 years. Now look, I know times are tough. Prices are too high. Families are facing the cost of living crunch. But today's economic news confirms the fact that my economic plan is moving this country in a better direction. The unemployment rate is near a historic low of 3.6%. Private sector jobs are at a record high. Gas prices, still way too high, have fallen now 25 days in a row. And this week we saw the second largest single day decrease in gas prices in a decade. We still have a lot of work to do. I'm not suggesting there's a lot more work to do, but I am suggesting we're making significant progress. The program is
Okay, तो यहाँ पर आपने सुन लिया कि जो बाइडेन क्या कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि यूएस का जो जॉब डेटा आया था that is positive. जो ये जॉब डेटा आया है this is from June 2022, जो कि जुलाई 8 यानी कि फ्राइडे को रिलीज हुआ था। ये जो फ्राइडे को रिलीज हुआ था, इसका जो हमें अफेक्ट है, उसका जो डिफरेंस, जो प्रॉब, जो you know इसका जो फर्क पड़ेगा इसका, वो हमें मंडे यानी कि कल से दिखना शुरू होना चाहिए। तो सबसे बड़ी, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ इसमें यही है कि यूएस की जो जॉब ग्रोथ है वो उसमें three lakh seventy two thousand ज़्यादा लोग अब काम कर रहे हैं, मतलब जून के, जून में ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं। और जो डेटा एक्सपेक्ट कर रहे थे ये लोग वो था एट अराउंड ढाई लाख, तो एक लाख बाईस हजार से ज़्यादा जो है जॉब्स क्रिएट हो ही गई हैं। अनएम्प्लॉयमेंट जो रेट की बात करी गई थी इसमें कि 3.6% पे है, हिस्टोरिक कह रहे हैं, लास्ट तीन महीने से 3.6% पे ही है, कोई चेंज नहीं था। उससे पहले जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट थी यानी कि ज़्यादा लोग अनएम्प्लॉयड थे because of Covid pandemic. अब जैसे ही ये न्यूज़ आई तो गोल्ड नीचे गया, क्यों? क्योंकि यूएस की जो ट्रेजरी यील्ड्स है वो ऊपर चले गए। मोर जॉब्स लोग कमाई करेंगे और लोगों को आजकल शॉर्ट टर्म में पैसा कमाने की आदत है, तो उसके लिए लोग स्टॉक्स में डालेंगे। गोल्ड में आप शॉर्ट टर्म के लिए पैसा नहीं डालते हो, तो गोल्ड बेच दिया। अब इसमें जो जॉब्स की बात करी गई है वो है हमारी नॉन फार्म पेरोल। इनका मतलब है कि जो फार्म वर्कर्स नहीं है, जिनके private private house hold employees नहीं है, या फिर नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस, ये सारे इंक्लूडेड नहीं है। इसमें बेसिकली बात करी गई है आईटी की, हेल्थ केयर, मैन्युफैक्चरिंग। ये वो सेक्टर्स हैं आप कह सकते हो जहां पर बहुत जॉब्स बनी हैं। और आईटी ने बेसिकली यूएस को पकड़ के रखा हुआ है। आपको पता ही है इंडिया से भी कितने लोग जाते हैं यूएस काम करने के लिए, और सीईओज जो हैं हमारे मेजॉरिटी जो टॉप टेन कंपनीज के अगर हम देख लें तो मोस्टली इंडियंस ही हैं। तो आईटी सेक्टर जो है उसने बूम पकड़ा और उसने रिकवरी अच्छी मार दी। प्राइवेट सेक्टर बेसिकली अच्छा किया। तो यहाँ पे US bureau of labour statistics का यहाँ पर समरी है, काफ़ी तगड़ी है, इसमें काफ़ी अच्छे से समरी दे रखी है, पूरे डिटेल्स बहुत अच्छी है कि किस किस सेक्टर में कहाँ कहाँ जॉब्स मिली है, एंड कंपेयर करके दिखाया है कि पेंडेमिक या प्री पेंडेमिक लेवल्स में क्या था डेटा और फिर भी कितना डाउन है। अभी भी जॉब्स उतनी नहीं है जितनी फेब्रुअरी के समय थी। But this gives us an idea कि जो हमने बात की थी लास्ट टाइम वीडियो में कि FOMC का डेटा क्या हिंट करता है और जॉब डेटा क्या हिंट करता है। अब हमने बोला था अगर वो पॉजिटिव होगा, अगर जो है इंटरेस्ट रेट्स बढ़ेंगे, फिर गोल्ड ने घटना है, यानी कि जो इस महीने जुलाई में मीटिंग होगी अगर उसमें 75 बढ़ गया डेफिनेटली gold down होगा। अगर हमने कहा था कि जॉब डेटा बेटर होगा, यानी कि और लोगों को नौकरियां मिलेंगी, फिर gold down होगा, तो यहाँ पर भी एक चीज आपकी टच हो गई है। अब इसका मतलब है ये आपको इफेक्ट इस हफ्ते दिख जाएगा, मोस्ट लाइकली आपको दिख जाना चाहिए, अनलेस ऑयल फिर से बढ़ने लग जाता है या फिर बाकी फैक्टर्स को अगर हम कंसिडर करें तो there is a very high chance, बहुत पॉजिटिव हूं मैं इस बात पे कि गोल्ड और सिल्वर दोनों ने डिक्लाइन करना है, गोल्ड ने ज़्यादा डिक्लाइन करना है। और जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात आती है कि कहाँ तक जाएगा, देखो उसका हम कोई कुछ नहीं कह सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से मैं क्या एक्सपेक्ट करता हूँ कि गोल्ड अराउंड 45,000 जा सकता है। और बिकॉज हमारी इंपोर्ट ड्यूटी भी बढ़ रखी है, तो कितना भी अगर 1600 यूएस डॉलर्स भी देखते हैं हम, कितना भी देखते हैं, तो 45,000 मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है। और सिल्वर के लिए मे बी अब 55,000 से कट ऑफ करके 50,000 के लेवल पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, मे बी इवन 48,000। तो अब इस ये पैनिक क्रिएट करने के लिए आपको वैल्यू नहीं दी है, ये वैल्यू इसलिए दी है क्योंकि जिस हिसाब से ट्रेंड हमें दिख रहा है, मुझे लोग जब पूछते हैं अगले महीने क्या होगा, मैं नहीं बता सकता हूँ, मैं शॉर्ट टर्म का बता सकता हूँ क्योंकि ट्रेंड देखो हमें ये कह रहा है। बट अगर रातों रात UK oil, US oil basically crude बढ़ जाता है तो मेरा ये सब कहना वेस्ट हो जाएगा, और इसके हिसाब से आप अपना डिसीजन ना लें please. This is only for your data, your information, ठीक है, ताकि आपको पता चलता रहे। तो सपोर्ट की मैं बात कर सकता हूँ कि अगर गोल्ड नीचे जाता रहेगा तो कहते हैं काफ़ी सॉलिड सपोर्ट है at seventeen hundred dollars which is only forty dollars away. और अगर ऊपर अगर हम बुल्स की बात करें तो बुलिश, बुलिश लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 1800 डॉलर पे अगर आएगा तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है।
Silver की अगर हम बात करेंगे तो सॉलिड सपोर्ट जो है वो कह रहे हैं कि 18 डॉलर्स पे है, बीच में और हैं सपोर्ट्स, मैं आपको सिर्फ लोएस्ट बॉटम बता रहा हूँ। और जो रेजिस्टेंस है अगर ऊपर जाती है तो वो है 20.5 यूएस डॉलर्स पे, अराउंड हियर, ठीक है, हियर। सो ये कैसे परफॉर्म करता है एग्जैक्टली हमें नहीं पता, बट यार this is a very very high chance कि, अ, GOLD AND SILVER ने हमें एक बॉटम लो दिखाना है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि रिसेशन चला गया है। ये ध्यान दें कि इन्फ्लेशन अभी भी है, अभी भी वो मंडरा रहा है हमारे सिर पे। There are still dark clouds, rainy days are there, आएँगे, तो बी प्रिपेयर्ड। जैसे भी आप इन्वेस्टमेंट्स अपने करते हैं, जस्ट कीप डाइवर्सिफिकेशन। स्टॉक्स रख रहे हैं, क्रिप्टो रख रहे हैं, GOLD SILVER रख रहे हैं, GOLD SILVER रखें, सिर्फ पेपर एसेट्स में ना डालें। You will be safe. Keep buying, थोड़ा नीचे जाता रहेगा, बट ध्यान दें आप लॉन्ग टर्म के लिए खरीद रहे हैं, शॉर्ट टर्म के लिए इसे नहीं खरीद रहे हैं। सो, ये था हमारा वीडियो। हमने US job data, FOMC minutes, सब कुछ का यहाँ पर कर दिया है ओवरव्यू, सब कुछ अच्छे से पता चल गया है कहाँ तक नीचे जाएगा, मेरे एक्सपेक्टेड प्राइस, सब कुछ। एंड उसके साथ साथ जो नेक्स्ट हमें देखना है, जो नेक्स्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो है July 26 एंड 27 की मीटिंग। वहाँ पर क्या होगा, मोस्ट लाइकली इस महीने के एंड तक गोल्ड ने काफ़ी नीचे चले जाना है। सो आई होप आप लोगों को आज की ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो की तरह ही, लास्ट वीडियो की तरह ही अच्छे से वीडियो पर लाइक्स दें, कमेंट करें अपने थॉट्स, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक कर लें नोटिफिकेशंस के लिए। So in the end, thanks for watching.